नमस्कार भाइयों, जय gaumata. आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। और मित्रों, एक बात जैसे आप गौ पालन करते हैं, एक बात मैंने कॉमन देखी है और स्पेशली जैसे गाँवों में ये काफ़ी प्रचलन में है कि जैसे कई बार क्या होता है कि आपकी गाय दूध निकलवा रही है और सुबह अच्छी तरह से दूध निकलवाया, पूरा दूध निकलवाया और शाम को जैसे कई बार वो लात निकालने लग जाती है या दूध कम हो जाता अचानक से, तो ज़्यादातर जैसे उसमें क्या कहते हैं कि लोग कहते हैं कि भाई मेरी गाय को नज़र लग गई है। तो इस पे मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि वास्तव में नज़र लगती है या नहीं लगती है, और लगती है तो क्या कारण है उसके। और इसमें मित्रों क्या है कि जो गोपालन कर रहा है उसी को इस चीज़ का पता होता है कि भाई वास्तव में गाय के सुबह एकदम स्वस्थ थी, अच्छी थी, और अब जैसे वो दूध भी नहीं निकलवा रही या दूध कम हो गया अचानक से, या कई मतलब प्रकार का फ़र्क आ जाता है उसमें, स्वास्थ्य में भी फ़र्क आ जाता है। और ऐसे में क्या मित्रों के ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्रों में क्या होता है कि लोग बाग क्या करते हैं कि ज़्यादातर गांव में अपने आसपास के जैसे कहीं भोपे वगैरह के पास में या कोई ऐसा जानकार व्यक्ति होते हैं उसके पास में जाते हैं और वो झाड़ा वगैरह झाड़ फूँक वगैरह कराते हैं, मतलब उसको अंधविश्वास के साइड में ज़्यादा दौड़ते हैं। लेकिन मित्रों, मैं इस चीज़ में अगर आप मुझे पूछेंगे पर्सनली तो मैं अंधविश्वास पे तो भरोसा नहीं करता, लेकिन पर्सनली मैं इस चीज़ पे भरोसा इसलिए करता हूँ कि ऐसा होता है। लेकिन उसका होने का वैज्ञानिक कारण क्या है वो मैंने अपने लेवल पे काफ़ी समय से मैंने पता किया, और वैज्ञानिक कारण पता करने के बाद ही मैंने वो प्रयोग किए, और ये प्रयोग मेरे लिए तो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल प्रयोग रहे, जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि वास्तव में नज़र लगती है या नहीं लगती है। और आ, कई लोग मानते हैं कि भाई, ज़्यादातर लोग ऐसा मानते हैं कि भाई लगती है, और लगती है तो क्यों लगती है। मित्रों, क्या अंधविश्वास के नज़रिए से अगर देखें तो मैंने ज़्यादातर देखा है ग्रामीण क्षेत्रों में कि फिर क्या है कि वो उनको बुला के लेके आते हैं और झाड़ा वगैरह डलवाते हैं, और फिर उसमें क्या होता है कि ठीक हो या ना हो, लेकिन उसमें आपकी जेब ज़रूर ढीली हो जाती है। और <laughs> मैंने ये देखा है कि ज़्यादातर क्या है कि भाई झाड़ा डालने आया तो बहुत कम मैंने ऐसे लोग देखे जो पैसे नहीं लेते। ज़्यादातर क्या होता है कि वो फिर आराम से सौ दो सौ रुपये लेके ही जाता है और फिर बोलता है कि भाई सुबह और आऊँगा, दो तीन टाइम झाड़ा डालूंगा। और फिर आप ये ऐसा सोचते हो कि फिर क्या, कई बार क्या होता है कि स्वतः आपकी गाय ठीक होनी होती है और फिर आपको लगता है कि भाई फला फला व्यक्ति तो यार वास्तव में जानकार है, उसने झाड़ा दिया और मेरी गाय ठीक हो गई, और फिर आप क्या उसमें हमेशा भरोसा करते हो और फिर पैसे भी देते हो। तो ये एक प्रकार से अंधविश्वास एक धंधा हो गया है। लेकिन मित्रों, क्या हमें अंधविश्वास के चक्कर में नहीं पड़ना है। मैं इसका एक वैज्ञानिक पक्ष आपको बताने वाला हूँ। वैज्ञानिक पक्ष ये है कि मैंने देखा कि आपके आसपास का जो वातावरण है, या कई बार क्या होता है हमारा खुद का शरीर या आपकी गाय का शरीर सेम अपनी ह्यूमन बॉडी ही माने तो क्या एनर्जी लेवल का उतार चढ़ाव होता रहता है।
और उसको किस प्रकार से समझे एनर्जी लेवल, जैसे कि आप जैसे सुबह जल्दी उठते हो कई बार और आपका मूड फ्रेश रहता है, और दोपहर में जैसे खाना वाना खाने के बाद शाम तक अगर जैसे आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिले या ऐसी कोई आपको न्यूज़ मिली या किसी कारणवश, कई बार कारण पता भी नहीं होता लेकिन मूड ऑफ हो जाता है, यानी कि आपका मूड ऑफ हो गया है तो यानी कि आपका एक एनर्जी लेवल लो हो गया है, आपका काम करने में मन नहीं लग रहा है। तो उसी प्रकार क्या होता है गायों में भी मित्रों, क्या है कि जैसे कई बार क्या होता है कि अच्छा खान पान है, सब कुछ है, लेकिन कई बार क्या होता है कि उनको जैसे जैसे कई गोपालक भाई कुत्ते पालते हैं या आपके उधर गायों के गोठे में कोई बिल्ली आती है या कोई पक्षी भी ऐसा आता है, जैसे उसकी बीट है या कुत्तों की पोटी है या बिल्ली की पोटी है, उसकी दुर्गंध, या कई मैंने देखा शहरों के तबेले में जैसे लोग क्या करते हैं कि सब्जी का सब्जी मंडी से सड़क गला जो सब्जियां वगैरह लाते हैं, उनकी दुर्गंध भी जैसे कई बार क्या होता है कि वो गायों के एकदम वो आ, मतलब इरिटेट करती है कई कई कुछ कुछ गाय को। इरिटेशन ये होता है कि वो दुर्गंध के प्रति उसकी एलर्जी है और उसको वो जैसे उसकी वो दुर्गंध आती है तो वो आ, मतलब उसका एक मूड ऑफ हो जाता है, फिर वो उसके दिमाग से वो निकलती नहीं वो चीज़। तो उसकी वजह से क्या होता है कि एकदम उसका एनर्जी लेवल लो होने की वजह से वो फिर क्या है कि दूध में भी फ़र्क पड़ जाता है, उसके स्वास्थ्य में भी फ़र्क पड़ता है। हालांकि वो कुछ देर के लिए जैसे ये दुर्गंध वगैरह ये होती है, लेकिन वो क्या दिमाग से नहीं निकलती। जैसे हम भी कोई काम करते हैं और किसी जगह पे जाते हैं और वो फिर क्या होता है कि अगर दिमाग में वही बू आती है तो फिर हम खाना भी ढंग से नहीं खा पाते। ये अगर आपने महसूस किया होगा पर्सनली तो, तो ये ये कि ये सेम सेम सिचुएशन उस समय गाय के साथ में भी होती है। तो अब क्या है कि हमें उसको जो एक नकारात्मक ऊर्जा आ गई है उसको, या फिर वो एक एलर्जी टाइप उसको हो गया, ऊर्जा का लेवल उसका लो हो गया, तो उसको हमने न्यूट्रलाइज करना है और उसको एक पॉजिटिव ऊर्जा का स्तर बढ़ाना है। मतलब नेगेटिव को तो न्यूट्रलाइज करना है और पॉजिटिव को बढ़ाना है। तो ये एक वैज्ञानिक पक्ष है और उसको हम कैसे बढ़ा सकते हैं, इसका मैंने प्रायोगिक कई बार करके देखा है मित्रों। जो अगर आप अग्निहोत्र के बारे में जानते हो तो अग्निहोत्र जो देसी गाय के गोबर के कंडों से और अपन जैसे गाय के घी से, बिलोना घी से करते हैं, और उसमें जैसे अपन भीमसेनी कपूर है या कई लोग लोबान या गूगल धूप वगैरह लेते हैं, तो ये सारे जितने भी सामग्री है ये क्या आपके वातावरण को शुद्ध करते हैं। और इसमें अग्निहोत्र के बारे में मेरा एक वीडियो भी है और आप नेट पे भी यूट्यूब पे सर्च करके देख सकते हैं, बहुत सारे हैं। और अग्निहोत्र के सुबह शाम के सिंपल मंत्र होते हैं और इससे क्या है, क्या आपका जो वातावरण है गायों के गोटे में है वो एक पॉजिटिव ऊर्जा आ, मतलब का संचार होता है और ऊर्जा का लेवल बना होता है और जिसमें आपका भी मूड फ्रेश होता है और गायों का भी मूड फ्रेश होता है। ये मैंने प्रैक्टिकल करके देखा है और सिर्फ मेरे ही नहीं, इवन कई लोग क्या कहते हैं, मेरे जैसे गांव में मित्र है तो कई आ, लोगों को ये पता है कि भाई मैं शायद कोई ऐसा मंत्र वगैरह जानता हूँ जिससे गायें ठीक हो जाती है या गाय दूध निकला। हालांकि मैं कुछ जानता नहीं, मैंने ये बात कई बार मैंने अपने मित्रों के साथ भी शेयर की है, भाई कुछ नहीं जानता, लेकिन उनको लगता है कि भाई मैं झाड़ा दे रहा हूँ तो उनकी गाय ठीक हो जाएगी। और इसमें इसके एवज में कई बार क्या है कि कई लोग मुझे जो नहीं जानते मुझे वो पैसे भी ऑफर करते हैं या सौ दो सौ रुपये या पाँच सौ रुपये ऑफर करते हैं, लेकिन उस मैं लेता नहीं और यकीन मानिए कुछ भी नहीं जानता हूँ, सिर्फ एक वैज्ञानिक तरीके से आपको समझने की ज़रूरत है। और एक मैं उनको सिर्फ क्या करता कि उनकी एक मानसिक शांति के लिए, मतलब उनको जैसे गाय का मालिक है या उस लगता उसको लगना चाहिए कि भाई वास्तव में मैंने कुछ किया है, तो उससे क्या है कि एक मानसिक स्थिति उसकी सही हो जाए, उस वजह से क्या है कि मैं कर देता हूँ। लेकिन <laughs> हालांकि ऐसा कुछ नहीं बोलता हूँ मैं उनमें वगैरह। और उसको इवन मैं जैसे मंत्र वगैरह है तो वो लिख के दे देता हूँ, नेट पे सारे अवेलेबल है, आप लोग भी कर सकते हैं ऐसा। और फिर क्या है कि अगर आपकी गाय को जैसे इस प्रकार की समस्या हो गई है किसी कारणवश, क्योंकि कई बार हमें पता भी नहीं लगता है कि भाई किस कारण से हुई है, तो उसमें क्या है कि हमें फिर उसको जो जो उसके दिमाग में वो चढ़ी हुई है किन्हीं कारणवश, किसी व्यक्ति को भी देख लिया, किसी रंग रंगों के प्रति भी, जैसे गायों में कई बार एलर्जी होती है कुछ गायों में, या किसी सुगंध या दुर्गंध के प्रति, तो अब हम उसके दिमाग से उसको न्यूट्रलाइज करना है। तो जैसे ही आप जैसे गाय दूते हैं तो दूते समय जैसे आप अपनी थान या खुरली के पास में उस गाय को बांधते हैं ना, तो उसमें क्या है कि जो शुद्ध सरसों का तेल है उसका आप जैसे उसकी कॉटन की जो बाती बना के और उसमें वो थान के जो पट्टी है उसके चिपका दे आप आटे से या वगैरह, और उसको जला दे। उससे क्या उसका जलेगी तो उसका धुआं ज़्यादा निकलेगा, तो धुआं निकलेगा। हालांकि आप दीपक में भी जलाते हैं, मेन वही है कि वो एक सुगंध चिकित्सा है, ये एक आयुर्वेद में, में और एक चिकित्सा की एक ब्रांच है जिसमें आप खुशबू या सुगंध से वो चिकित्सा की जाती है। उसमें क्या होता है कि वो आपके जो दिमाग में वो घुसी हुई है या आपकी गाय में है तो वो क्या न्यूट्रलाइज हो जाती है। उसका एक उदाहरण मैं आपको बताता हूँ कि कई बार जैसे मित्रों हम कोई ऐसी ऐसा काम करते हैं जिसमें अपने हाथों में दुर्गंध आने लगती है, तो मैंने देखा शुरू से ही इलाज क्या करते थे, जैसे आपके हाथों में वो दुर्गंध आ रही है, आप खाना खाना चाहते हो लेकिन आप खाना खाते ही जैसे हाथ मुंह के पास ले जाते हो तो वो दुर्गंध आती आती है। तो उसमें क्या आते हैं कि चूल्हे के पास में माताएं बहनें क्या आटा डालती है, मतलब जो आपके कंडे जल रहे हैं उसके ऊपर आटा डालती है और वो आटा का धुआं निकलता है, उसके ऊपर वो हाथ आप ले जाते हो, मतलब तपाते हो और उस धुएं को अपने आपके हाथों के लगता है और आपका वो जो वो दुर्गंध है वो न्यूट्रलाइज हो जाती है, मतलब फिर वो आपके हाथों में वो दुर्गंध नहीं आएगी। तो सेम वो का वही है, वो ये आ, मतलब वैज्ञानिक तरीके से, और फिर वो गाय के दिमाग से वो दुर्गंध निकल जाती है और वो आपकी गाय ठीक हो जाती है। तो मित्रों क्या ये मेरा आजमाए हुए नुस्खे है, और कहूँ तो मतलब जो ये अग्निहोत्र यज्ञ है, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास अग्निहोत्र पात्र हो। सिंपली जैसे मैं किसी की गाय ख़राब हो जाती है, ख़राब होने के यानी कि दूध कम देती है या किसी कारण दूध नहीं निकलवाती है, तो एक बिल्कुल मतलब कुछ भी नहीं हो तो एक जो अपने कैलू होते हैं, जो पुराने घरों में जैसे छत के ऊपर कैलू के जो मकान बनता है, एक कैलू होता है, उसके ऊपर ही गाय का कंडा जला के और गाय के घी से मैं वो अग्निहोत्र कर देता हूँ। तो उससे क्या बात वही है कि वो आपकी जो एक वातावरण में वो सुगंधमय होता है और सुगंध जाती है और उसमें पॉजिटिव ऊर्जा का संचार होता है और एनर्जी लेवल बढ़ जाता है और सब कुछ अच्छा हो जाता है। तो ये करेंगे तो मेरे को लगता है कि भाई गाय का नज़र लगेगी नहीं। बाकी फिर अंधविश्वास में तो आप कितना ही पढ़ो और लोग <laughs> क्या है ठगने को रहते हैं और फिर ठगे जाओगे और पैसे देने, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों गाय को ठीक होना होता है कि भाई इसमें ऐसे कपड़े में ये बांध के दे दिया, ताबीज़ बना के दे दिया वगैरह, उससे कुछ भी नहीं होता है। फिर आपको भी अगर ऐसी कोई दिक्कत होती है तो ये नुस्खा ज़रूर आजमाएं आप, ये इसका कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं है और इसके चमत्कारी का आपको परिणाम मिलेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और नए व्यूअर्स से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद मित्रों, जय गौ माता।